पहले उत्तर प्रदेश में अयोध्या की गोसाईगंज विधानसभा सीट, अब अयोध्या के बगल ही गोंडा जिले में भारतीय जनता पार्टी के विधायक प्रभात वर्मा के बेटे प्रशांत वर्मा के ऊपर चुनाव के दौरान, प्रचार के दौरान विपक्षी लोगों ने उनके ऊपर हमला कर दिया। इस दौरान लाठी, डंडे, ईंट, पत्थर के अलावा बंदूक भी चली है और गोलीबारी हुई है। अब जाहिर है सत्ता में जो पार्टी बैठी है वो सबसे ताकतवर होगी, लेकिन अब उसी के आदमी पर जब हमला हो रहा है तो विपक्षी ही करेंगे। अब ये कहना कितना भी गलत हो कितना भी सही, लेकिन ये कहा जाना चाहिए कि भारतीय जनता पार्टी के विधायक के बेटे पर उनके खिलाफ चुनाव लड़ रही पार्टी के लोगों ने हमला किया है। जैसे जैसे चुनाव पूर्वांचल की तरफ बढ़ रहा है वैसे वैसे बंदूक, गोली, लाठी, डंडा, पत्थर की प्रासंगिकता बढ़ती जा रही है और खबरों में भी ऐसी घटनाओं की प्रायिकता बढ़ती जा रही है। इसका मतलब है पूर्वांचल में आधिकारिक रूप से अब आपका स्वागत है। खबर बताएं उससे पहले मेरा परिचय, मेरा नाम अनुराग मिश्रा है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं।
अगर आप बिहार में अपना बिजनेस करना चाहते हैं तो आप अफजल फर्नीचर की फ्रेंचाइजी ले सकते हैं और 1 से 5 लाख की कमाई प्रति माह कर सकते हैं। 20 से 30 लाख के इन्वेस्टमेंट पर 12 से 18 महीने में निश्चित ROI। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 9931485437 पर।
गोंडा जिला है, इसके अंदर एक थाना है छपिया, इसका एक गांव है तांबेपुर। यहां पर विधायक जो हैं प्रभात वर्मा, उनके बेटे हैं प्रशांत वर्मा, वो चुनाव का प्रचार कर रहे थे। प्रशांत वर्मा ने बाद में जब हमला हो गया तो मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि इस दौरान बहुत सारे लोग आ गए और जब प्रचार ये कर रहे थे तो माइक से बोल रहे थे, तो वो लोग माइक बंद करवाने लगे, इस बात की जिद करनी शुरू कर दी। इन लोगों ने नहीं माना, अब भाई सरकार में है तो इतना आसानी से किसी की बात कैसे मान सकते हैं। तो सामने वाले बात लोग जो थे वो बात नहीं माने जाने पर भड़क गए और कहा सुनी होने लगी। बात इतनी बढ़ गई कि जो सामने से लोग आए थे, दबंग आए थे, उन्होंने भाजपा विधायक के बेटे और समर्थकों पर पहले गाली गलौज करी, उसके बाद पथराव करना शुरू कर दिया। जो गाड़ियां खड़ी थी उनको लाठी डंडों से मार करके बुरी तरह क्षतिग्रस्त कर दिया। आप तस्वीर में हालत देख सकते हैं गाड़ियों की। और मामला बिगड़ता देख करके जब वहां से भाजपा के विधायक अपने समर्थकों के साथ, विधायक के बेटे अपने समर्थकों के साथ वहां से निकलने लगे, तब दबंगों ने जो आए थे उन्होंने और हमला तगड़ा करना शुरू कर दिया और इस दौरान गोलीबारी कर दी। प्रशांत के साथ चल रहे उनके 3 समर्थकों को पीट करके बुरी तरीके से घायल कर दिया गया है। गंभीर रूप से उनको अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इसके बाद जब ये खबर फैली आसपास के इलाके में तो फिर भाजपा के समर्थक, बेटे, उनके जो विधायक है उनके बेटे के समर्थक छपिया थाना पर जो है इकट्ठा हो गए, हजारों की संख्या में भाजपा कार्यकर्ता और उनके समर्थक, और इलाके में एकदम तनाव वाला माहौल बन गया। हमने कुछ रोज पहले ही अभी देखा था कि बगल की ही एक सीट है गोसाईगंज, वहां पर भी एकदम ऐसा ही घटना हुआ था कि भारतीय जनता पार्टी के लोग प्रचार करके आ रहे थे, उसके बाद समाजवादी पार्टी के लोग आते हैं, वो लोग हमला करते हैं, गोलीबारी करते हैं, उसके बाद मामला थाने में जाता है, थाने में तोड़फोड़ होती है, उसके बाद पुलिस लाठीचार्ज कर देती है। ये घटना वहां हुई थी और लगभग वैसी ही घटना गोंडा जिले की इस जगह पर, इस थाने के अंदर हुई है। और अब वहां पर भारी संख्या में फोर्स को बुला लिया गया है ताकि मामले को तैयार, मामले की किसी भी स्थिति से निपटने के लिए तैयार रहा जा सके। अपर पुलिस अधीक्षक ने वहां पर बताया है कि मौके की विवेचना कर ली गई है। सीओ मनकापुर ने वहां पहुंच करके विवेचना करी है और जिसमें तांबेपुर गांव में भारतीय जनता पार्टी के नेता के बेटे के ऊपर विपक्षियों द्वारा हमला करने, मारपीट करने और गोलीबारी की पुष्टि हुई है, जिसकी तस्वीर भी आई है जो वहां पर खाली मैगजीन पड़ी हुई है। और यहां पर नामजद भी 3 लोगों को दर्ज किया गया, जिनमें एक नाम दुर्गेश सिंह है जो समाजवादी पार्टी से ताल्लुक रखता है। इसके अलावा 8 अन्य जो लोग हैं उनके खिलाफ भी मामला नामजद हुआ है। आपको बताएं ये घटना हुई क्यों। कल यानी मंगलवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की चुनावी जनसभा थी। जनसभा समाप्त हुई, उसके बाद योगी जी चले गए, लेकिन उसके बाद लोगों तक ये बात पहुंचाने के लिए कि आज आपके इलाके में योगी जी आए थे, प्रचार वाहनों से विधानसभा क्षेत्र में प्रचार करना शुरू किया। इसी दौरान एक प्रचार वाहन से ग्राम प्रधान रामचंद्र पांडे अपने दर्जनों कार्यकर्ताओं के साथ प्रचार करके लौट रहे थे और उनके साथ में विधायक के बेटे भी थे, उनके समर्थन में प्रचार करके लौट रहे थे। और इसके बाद जब वो तांबेपुर गांव के पास पहुंचते हैं तभी कुछ लोग पहले प्रचार वाहन पर फायरिंग करना शुरू करते हैं और उसके बाद तोड़फोड़ होती है, मारपीट होती है। अभी पुलिस वहां पर तैनात की गई है, मामला अंडर कंट्रोल है। लेकिन अब एक सवाल उठता है कि 3 चरण निपट गए, चौथे चरण का आज मतदान हो रहा है, 3 चरणों की वोटिंग बाकी है, यानी कि लगभग आधा चुनाव समाप्त हो गया है, दिन आधा है अभी, तो आधा चुनाव बचा हुआ है। अब जो तीनों चरण हैं ये लाठी डंडा बंदूक गोली वाले ही चरण हैं। किस तरीके से कानून व्यवस्था को बरकरार रखा जाएगा और किस तरीके से जो पक्ष विपक्ष की लड़ाई है उसको कंट्रोल किया जाएगा, आपकी क्या राय है और आपके विधानसभा की क्या हालचाल है? आपके यहाँ कितना बंदूक गोली डंडा लाठी का इस्तेमाल हो रहा है और कितना चुनाव शांतिपूर्ण रह रहा है और रहने वाला है, उसके बारे में कमेंट बॉक्स में बताएं और साथ ही साथ इस वीडियो को साझा भी करें। मेरा नाम अनुराग मिश्रा है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं, कैमरे पर मेरे साथ ओम प्रकाश हैं। शुक्रिया।